हेलो फ्रेंद्स वेलकम बेक तो मैं चैनल तो आप सब कैसे हो गुड मॉर्निंग अभी बुझ रहे हैं सुभे के साड़े साथ और में नहाद हो के बिल्कुल हो चिकी हो रेडी और यह देखो मैंने पूझा भी कर लिये तो सुभे सुभे कितना भी अब लोग लेट उटो लेकिन अच्छा नहीं लगता है लेकिन जल्दी भी उट जाओना तो बहुत अच्छा हो लगता है उसके बाद दुफायर हो गई थी एक बच चुका था हम लोग खाना वना का चुके थे फिर सोचा चट पर दोड़े चुका नार्यल प्रोडव पड़ है और उसका नारियल रहा ही पड्वण लेया है तो ममा करें मोड़े में तो बेस्में थाओन और बनाओं के लिए और यह इन दोनों को खिलाूंगी मैंने का मैं तो नहीं खाने वाली भई तुम इखाओगे मैं नहीं खाऊंगी फिर मैं यहाँ पर अपनी मर्जे से बस एक अमरूत का रही थी क्योंकि मुझे अमरूत बहुत अच्छा लगता है और मम्मी बस या नार्य Juda ने की तइञारी करी थी यह न बस चलका उतारने के बाद इसे फोन लगई यह देखो एक की बार में तूट गया हम ने सोचा 아ी नहींmade कि फूटेगा सोचाता देखो इसको ने देखो कितने बड़े-बड़े ग्लास लाइती जैसे कितना सारा पानी निकलेगा ग्लास भर बर के लेकिन सारा पानी तो ऐसे ही बरबाद हो गया और यह जो थोड़ा से एक-दो बुन बच्चाना मम्मी खुद पी गई उसको पिलाई और मेरे लिए तो बच्याई नहीं लेकिन मैं बहुत असरी थी कि मारा फूट गया इसलिए फिर हो गई थी शाम यहां पर हम लोग छट साय थोड़े सोव हो गए थे और सुबह ही न मैंने यहां चने के डाल भीगो के रखे वाए थे तीनचा घंटे क्योंकि आ चने के डाल और यह न में अच्छे से डाल को कर लियाक और उसके बाद में अच्छे से निकाल रही थी पूरा फिर मैंने या प्याज और हरी मिर्ची अच्छे से काट लिए मैंने जप्याज लिए क्योंकि ना पकॉड़े में प्याज कर अट रहे करूंगा यह र blossom की फिरूल मीर्चoples दाली थी उसके बाद मैंने इसमें डाला दो चम्मच बेसन डालने से यह होता है कि जो पकोड़ा तो बिल्कुल अच्छे से कुरकुड़ा रहे हो जाता है चिपक भी जाते हैं मतलब कि अच्छे से बनते हैं और फिर मैं इसमें डाल रही आधा नीमबू का रस क्योंकि जलाए यहां पर और रगदी कड़ाई और सब्सक्राइब बहुत जादा मंथा चने के डाल की पकोड़े की सबजी खाने का क्योंकि थोड़ा-थोड़ा ना मौसम बहुत थंड़ा हो गया थंड में चाई पकोड़े मजा ही आता है खाके तो सामके टाइब हमने गरम गरम च चिप चिप हो जाता है तो जाते है इसलिए तेल में आधषी से घरम करना है ताकि बिल्कोल प्सक्रेश कोड़ टूते नहीं और बहुत अच्छह कुरकुड़ारी बनिए बनानेंगे तब और टेस्टी भी लगते यहां में थोड़ा सा देख रही थी कि पकॉर तेल गरम हुआ है नहीं फिर मैंने एक पकॉरे डाला और वो बिल्कुल उपर तक आ गया था मतलब कि तेल अच्छे से गरम हो गया फिर मैंने इसमें सारे की सारे एक एक करके पकॉरे डाल दिये दगो कितना टेस्टी लग रहा और में काली मिर्च इन दो और इन चारों को मैं अच्छे से पीस लूँगी इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आते है अगर आप पीसने नहीं चाहते तो कूच के भी से डाल सकते हो और यहां पकॉरा एक साइट से अच्छे से फ्राई हो गया था तो बस अब मैं इसको यहां तो बस यह बनके रेडी हो चुका है मैंने इसको नवाट दिया ताकि यह दूसरी साइड से भी अच्छे से पक जाये और यहां पकॉड़े बनके बिलकुल अच्छे से रेडी हो गई थोड़ी दिन मैं इसे छोड़ दिया ताकि तेल जोसारा नीची निकल जाए और कितने क्रिस्पी क्रिस्पी बने था वह buyer या है अपको अथी को भहुआ ने किस को चेइस की दाल के पकोड़े पसंदे मुझे का मैं बढ़े को द सकते डש म कॉठ चेया के कौ 10 को फटे क सके हैे ना अब खड़ी मसाले ना अलग से हम लेकर आके रखते हैं तो मैंने वही डाला है उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है जो पेस्ट मैंने बनाया था अध्रक लैसन जीर मरीश का वह डाल दिया है और सच में जब मैंने इसे डाला ना बहुत अच्छी घुशबु आरी थी और थिक बनेगे और अच्छी लगेगी पर मैंने प्याज नहीं डाला है आप चाहिए तो ब्याजी स्किप भी कर सकते हो और दो मिनट इसे बुनने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है तीन चाह टमाटर क्योंकि टमाटर के बिना तो सबजी है दूरी से लगती है मुझे को में आप चाहिए परिमिल और सब्सक्राइब जाले है नहीं हो तो कोई बातने सकते हो लेकिन हो तो उसे जरूर टालिए और दो मिनिट के बाद मैंने डाल दी मसाला क्योंकि नहीं कि दाल लिए टाल्यार में लेकर यह ताकि मसाला जलेणा और मैंने इस अच्छे से कर कि इसे में अच्छे से कर लोंगी मिक्स और सच में बहुत अच्छे घुश्प आ रही थी से बूंते टाइम इदे को दीरे दीरे ने इसका कलर कितने अच्छे से चेंज हो रहा है न साला जब तक फ्राई हो रहा है देखो सारे पकोड़े मैंने तल ले तो लास्ट में थोड़ा सा जल गया था पर कोई नी वह हम खाई लेंगे जैसे तैसे पर इतना भी नहीं जला तो थोड़ा सी जला तो कितना क्रिस्पी लग रहा है ना बहुत टेस्टी पकोड़े बने थे और बहुत ही अच्छे भी लग रहे थे खाने में उसके बाद यह मसाला बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका है तो मैं अपना फिवरिट मसाला डालूंगी जो है गरम मसाला वह भी अच्छा इससे ना फ्लेवर और स्मेल बहुत अच्छी आती मुझे खुश् कि अच्छाु अच्छा करवा अच्छा पानि या, तो मैं ने उसके अच्छे से बीच एय तो मैं ने उसी मिक्सिर में जिससे गरेंड कया है थे ऊसमें पानी डाला उसमें थोड़ा पानी डाला और इसमें मैं lets me आपको ग्रेवी कितना पसंद है मैंने थोड़ा सा ही पानी डाला है क्योंकि हम लोग थोड़ा सूका खाले चलेगा लेकिन पुरा पानी-पानी सब्जी अच्छा नहीं लगता तो मैंने इसे थोड़ा थीकी रखाई ग्रेवी को और क्योंकि हम लोग इसमें पकॉड़े भी सब्जी अच्छे से पक जाए और कच्छा अच्छा फ्लेवर भी नाए सब्जी तो वैसे बनके रेड़ी हो चुकि लिए दो तीन मिनट और फिर मैं इसमें धनिया डाल दे ताकि ना जब तक कि पगोड़े सॉफ्ट होंगे धनिया का फ्लेवर भी अच्छे से आजाएगा बनने के बाद हम फिट से धनिया डालेंगे यह देखो सबजी दो तीन मिनट के बाद ही बन के कितनी अच्छे से रेड़ी हो गई है मेंने गेस का फ्लेम बन कर दिया और धनिया डाल दिया बर भर के मुंझे धनिया भी बहुत पसंद है सब्यनिय में जो ठाकि जितना भी फोसी कि इस तो है आप लोगों को कि यह रेस्पी आती है यह नहीं मुझे कमेंट्स में जरूर बताना व किसको यह रेस्बी पसंद है मुझे यह ब Core को इस तो अब लगों को मेरा यह एंचे स्थी लगए मुझे कमें बटाना और वीदियो अच्छ लगा तो धेर सारी लाइक एंग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए आप लोग भी थंडी आ गई अपने घर पे बनाई है और इंजॉय कर गए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए मिलते हैं डेक्स वीडियो में गाइस तब तक के लिए बाइबाई